गाइस ये है सिप्ला का वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट। जैसे कि आप देख सकते हो सिप्ला ने उसका वीकली टाइम फ्रेम को यहाँ पे ब्रेकआउट करके उसकी all time high पे ट्रेड कर रहा है। सो आज हम इस वीडियो में इस टाइप का top five all time weekly breakout stock देखेंगे। सो वीडियो को एंड तक देखिएगा गाइस, क्योंकि वीडियो की एंड में जो पांचवा नंबर पे जो स्टॉक आने वाला है, जो पांचवा नंबर पे जो स्टॉक मैं आपको बताने वाला हूँ वो ना हाई एक्यूरेट ब्रेकआउट स्टॉक होने वाला है, ठीक है, weekly high accurate breakout stock. So video को एंड तक देखिएगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है गाइस, आप चैनल पे नए हो, बिग ब्रेकआउट स्टॉक को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड ये वाला वीडियो जिसमें मैंने डिस्कस किया हूँ top twenty five all time high stocks A to Z and A to C तक मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया हूँ। ये वाला वीडियो नहीं देखे हो तो चैनल पे जाकर के ये वाला वीडियो एक बार देख लीजिए, क्योंकि सारे all time high stocks जो कि ए टू सी तक है मैंने इस वीडियो में कवर किया हूँ। एंड रेस्ट जो स्टॉक रह जाएंगे वो मैं बाद में इसका सेकेंड पार्ट थर्ड पार्ट लेकर के आऊँगा, इसलिए मैं चैनल को सब्सक्राइब करके रखे एंड बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन करके रखे। सो चलिए आज का जो top five all time weekly breakout stock है वो एक एक करके देख लेते हैं। सो गाइस हमारा जो first top five weekly breakout stock में से जो फास्ट ब्रेकआउट स्टॉक है वो है सिप्ला। सो सिप्ला एक फार्मा स्टॉक है। सो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे उसका all time high था एंड यहाँ पे रिजेक्शन लेकर के यहाँ तक फॉल हुआ था। सो ये प्राइस में मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ तक फॉल हुआ था तेरह सौ सत्रह के आसपास। एंड फाइनली इसने यहाँ से ये जो दो भी इंडिकेटर लगा हुआ है, एक फिफ्टीन का एंड एक ट्वेंटी ई एम ए, ठीक है, ये इंडिकेटर के ऊपर क्लोज दे करके ये जो रेजिस्टेंस था इस रेजिस्टेंस को इस हफ्ते फाइनली एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के साथ ब्रेकआउट दे दिया। एंड यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आरएसआई जो है, आरएसआई यहाँ पे सपोर्ट लेकर के फेल होने जा रहा था, फिर से ये जो कैंडल, इस दो कैंडल ने फिर से ये सिक्सटी आरएसआई के ऊपर क्लोज दे दिया। सो ये है हमारा फर्स्ट स्टॉक। हमारा दूसरा स्टॉक भी देख लेते हैं। सो गाइस हमारा दूसरा स्टॉक जो है वीकली ब्रेकआउट स्टॉक में उसका नाम है ए आई I L, ठीक है, ये ए आई I L का स्टॉक। एंड यहाँ पे देख सकते हो ये न्यूली लिस्टेड कंपनी है। एंड यहाँ पे देख सकते हो उसका all time high का रेजिस्टेंस ये था एंड पिछले हफ्ते इस स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ इसने ब्रेकआउट दिया था। एंड इस हफ्ते देख सकते हो रिटेस्ट लेकर के ये कैंडल बुलिश जाने की तैयारी में है। सो ये एक रिटेस्ट का स्टॉक बोल सकते हो आप, लेकिन इस हफ्ते भी इसने इसको ब्रेकआउट दिया। सो इस स्टॉक को आप आपके हिसाब से ले सकते हो। सो एक बार मैं इसको डेली के टाइम फ्रेम में चार्ट में दिखा देता हूं आपको। सो यहाँ पे देख सकते हो डेली के टाइम फ्रेम में चार्ट, टाइम फ्रेम के चार्ट में यहाँ पे ब्रेकआउट देने के बाद यहाँ से यहाँ तक की रैली, सो इस स्टॉक को अभी आप आपके वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हो। सो तीसरा वाला स्टॉक जो है हमारा वो है ask automotive. So ask automotive का ये गाइस डेली के टाइम फ्रेम का चार्ट है। सो यहाँ पे देख सकते हो आज ही के दिन मीन्स जो फ्राइडे के दिन ये आस्क ऑटोमोटिव 2.02% में क्लोज हुआ है एंड ब्रेकआउट दे दिया था ये 13 जून को, 14 जून में 2% में क्लोज हुआ। सो इसका वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट एक बार देख ले। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो इसका वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट एंड यहाँ पे उसका all time high का प्राइस था एंड इसी प्राइस से रिजेक्शन लेकर के जा रहा था। फिर से प्राइस उसको all time high के पास आया था दूसरा बार एंड फिर से यहाँ से रिजेक्शन लेकर के आया एंड इसी बार ये जो था लोअर लोअर लो एंड फिर से यहाँ पे लोअर हाई एंड यहाँ पे एक और लोअर हाई बनाया, फिर अभी हायर हाई बना करके अभी जा रहा है। सो हो सकता है तो इसका हाई ब्रेक करेगा तो और ऊपर भी जा सकता है। एंड यहाँ पे देखो कि एक चीज़ जो कि ये 60 आरएसआई के ऊपर अभी ये क्लोज दे दिया है वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट में। सो इसमें अभी और पोटेंशियल है और ऊपर जाने की ये तैयारी में है। सो इसको भी आप आपके वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो गाइस। ये है आस्क ऑटोमोटिव का वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट एंड करंट प्राइस इसका है 349 का। सो अगला वाला स्टॉक हम देख लेते हैं। सो हमारा चौथा वाला जो स्टॉक है गाइस वो है आज़ाद इंजीनियरिंग। जैसे कि मैंने all time high के स्टॉक में डिस्कस किया था, आज़ाद इंजीनियरिंग मेरा फेवरेट स्टॉक है। एंड यहाँ पे देख सकते हो आईपीओ जब लाया था तब प्राइस उसका अराउंड फोर फाइव हंड्रेड के आसपास था एंड तब से ये देख सकते हो अभी ट्रेड कर रहा है सत्रह सौ सतानबे, अठारह सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है। सो, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो उसका all time high का रेजिस्टेंस ये था, फाइनली इसने all time high को ब्रेकआउट दे दिया है। एंड इस हफ्ते इस हफ्ते देख सकते हो एक strong bullish candle and Friday के दिन तो ये फाइव परसेंट तक गया था गाइस, देख सकते हो। सो डेली के टाइम फ्रेम में एक बार हम देख लेते हैं। एंड फ्राइडे के दिन ये शायद अपर सर्किट में क्लोज हुआ था, देख सकते हो यहाँ पे अपर सर्किट में क्लोज हुआ था। सो, इसका हाई यहाँ पे मार्क करो एंड इसका हाई यहाँ पे मार्क करो, सो ब्रेकआउट दे सकते हो। सो रिटेस्ट के लिए आता तो वेट कर सकते हो, नहीं तो आप इसके यहाँ पे एंट्री कर सकते हो। सो, यहाँ पे भी आप देख सकते हो डेली के टाइम फ्रेम में कैसे 60 आरएसआई के ऊपर ट्रेड कर रहा है। एंड एक बार मैं वीकली टाइम फ्रेम में भी दिखाई देता हूँ, वीकली टाइम फ्रेम में तो ये 60 आरएसआई के ऊपर ही है। सो, यहाँ पे एक नोटिस करने के बाद ये strong bullish candle, so bullish marubozu candle इसको बोलते हैं। सो आप इसका 50% मार्क करके यहाँ पे एंट्री कर सकते हो, नहीं तो इसका हाई ब्रेक करता है तो एंट्री कर सकते हो। सो एंट्री करना आपके हिसाब से रहेगा गाइस। मैं डिस्क्लेमर देता हूँ, ये भी जो मैं स्टॉक डिस्कस करते रहता हूँ ये सारे स्टॉक्स एजुकेशनल पर्पज से है। सो मैं किसी को बाय एंड सेल रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। सो अगला वाला हमारा फिफ्थ स्टॉक जो कि मैंने पहले ही बताया था मेरा फेवरेट स्टॉक वो है, देख लेते हैं।
गाइस हमारा फाइनल एंड फिफ्थ स्टॉक का नाम यहाँ पे देख सकते हो अमाइंस एंड प्लास्टिसाइजर। यहाँ पे देख सकते हो ये कैसे एक बार यहाँ पे फॉल हुआ था, फिर आया उसका जो सपोर्ट था, फिर से सपोर्ट लेकर के ये जो ट्रेंड लाइन था इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट दिया, फिर ब्रेकआउट देने के बाद यहाँ पे रिटेस्ट लिया, रिटेस्ट लेने के बाद फिर गया था, लेकिन यहाँ पे फर्स्ट टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस में रेजिस्टेंस लेकर के फॉल हुआ था, फिर यहाँ पे सेकंड टाइम रेजिस्टेंस पे रेजिस्टेंस लेकर के फॉल हुआ एंड फिर से आया। एंड ये जो था लोअर हाई, यहाँ पे लोअर हाई था, यहाँ पे लोअर हाई था एंड यहाँ पे एक लोअर हाई बना करके फिर यहाँ से अभी ब्रेकआउट दे दिया इस हफ्ते एक strong bullish candle and strong massive volume के साथ। सो, इस इस एक चीज़ यहाँ पे नोटिस करना गाइस, ये जो आर एस आई है वीकली टाइम फ्रेम में देख सकते हो 60 के ऊपर नहीं है, ये नीचे से जा रहा है, नीचे से जो भी आर एस आई है 30 के आसपास है, ये 30 से जा रहा है। सो इसमें ज़्यादा पोटेंशियल है क्योंकि नीचे से ये जा रहा है ऊपर। सो ये जाएगा फिर 60 आर एस आई के ऊपर जाएगा तो और रैली आ सकता है इसमें। सो अभी इसमें एंट्री करने का सही टाइम है गाइस। इसको मैं एक बार डेली के टाइम फ्रेम में आपको दिखा देता हूँ। सो डेली के टाइम फ्रेम में आप देखोगे, डेली के टाइम फ्रेम में ये थर्टीन फोर्टीन परसेंट में गाइस यहाँ पे देख सकते हो फोर्टीन परसेंट फ्राइडे के दिन फोर्टीन परसेंट में क्लोज हुआ था। एंड यहाँ पे देख सकते हो वॉल्यूम के हिसाब से देखोगे तो मैसिव वॉल्यूम आए थे। एंड एक चीज़ यहाँ पे, एक चीज़ यहाँ पे दो दिन से, दो दिन से ये दो दिन से मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से जो भी था तेरह जून से 28% देख सकते हो यहाँ से गाइस, यहाँ से यहाँ तक 28% दो दिन में रिटर्न दे के रखा है ये स्टॉक। सो इसमें और भी पोटेंशियल है क्योंकि ये all time high जो भी है इसका all time high को ब्रेक कर चुका है अभी। सो इस स्टॉक को भी आप आपके वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। तो आज का ये top five weekly breakout stock था गाइस, इसमें से तीन ब्रेकआउट स्टॉक था एंड दो रिटेस्ट वाला स्टॉक था। सो वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके बताएं एंड चैनल पे फर्स्ट टाइम है वीडियो को अभी तक देख रहे सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में एंड वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइस वीडियो को एक लाइक करके छोड़ दीजिए। Thank you.